Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे आप Amazon Pay बैलेंस को किस तरह से अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं और यहाँ पे आप Amazon gift card balance को भी बड़ी आसानी से बैंक अकाउंट में ले पाएंगे। थोड़े चार्जेस आपको देने पड़ेंगे क्योंकि बिल्कुल फ्री की ट्रिक अभी मार्केट में कोई भी नहीं है, लेकिन चार्जेस काफ़ी रीजनेबल है और इंस्टेंटली एक मिनट से भी कम टाइम में आपका Amazon Pay बैलेंस, चाहे वो गिफ्ट कार्ड बैलेंस ही क्यों ना हो, आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा। मैंने खुद ने आज अपने दो अकाउंट से अपना काफ़ी सारा Amazon Pay बैलेंस ट्रांसफ़र किया है बैंक अकाउंट में। तो ये एक ट्रिक तो मैं आपको बताऊंगा ही, बोनस में मैं आपको एक और एक्स्ट्रा ट्रिक बताऊंगा वीडियो के लास्ट में। तो वीडियो को कंटिन्यू देखिए, स्किप मत कीजिए। अगर आपके Amazon Pay बैलेंस में भी अच्छा बैलेंस फंसा हुआ है तो इन दोनों ट्रिक से आप unlimited Amazon Pay balance bank account में ट्रांसफर कर पाएंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, बेल नोटिफिकेशन आइकन दबा लीजिए ताकि मैं जब भी वीडियोस अपलोड करूं आपको तुरंत वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। और मेरे टेलीग्राम चैनल को तुरंत ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। यहाँ पे आपको हर तरह की लूट की अपडेट्स रेगुलर मिलती रहती है। आप यहाँ से अच्छा खासा हर महीने प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। तो दोस्तों, Amazon Pay balance to bank transfer की ये ट्रिक वैसे तो नई नहीं है, लेकिन बहुत से लोगों को इस ट्रिक को यूज करना नहीं आता, इसलिए कमेंट्स में मुझे हमेशा पूछते रहते हैं कि इस ट्रिक को किस तरह से यूज करना है, प्लीज एक डिटेल में वीडियो बनाइए। इसीलिए मैं आज ये वीडियो बना रहा हूँ। हो सकता है आप में से कई लोग इस ट्रिक का यूज भी कर रहे हो, लेकिन ये ट्रिक उन लोगों के लिए है जिन्हें ये यूज करना नहीं आता। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, Amazon Pay बैलेंस को बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी, जिसकी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है। इस एप्लीकेशन का नाम है easemydeal. Easemydeal एक बहुत ही पॉपुलर ऐप है और ये जेन्युइन ऐप है। यहाँ पे आपका पैसा भी नहीं फंसेगा और बड़े ही आराम से आपका पैसा बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। easemydeal के थ्रू दो ट्रिक्स है जिनके थ्रू आप बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं Amazon Pay बैलेंस का। तो पहली ट्रिक में दोस्तों आपको paytm fastag की जरूरत पड़ेगी। अगर आपके पास paytm fastag नहीं है दोस्तों, तो आप पेटीएम पे जाके एक paytm fastag बनवा लीजिए। आपको फर्स्ट टाइम में साढ़े तीन सौ रुपये का चार्ज लगेगा, जहां पे आपको हंड्रेड रुपीज़ का कैशबैक भी मिल जाएगा। ढाई सौ रुपये आपके paytm fastag में हमेशा एज ए बैलेंस पड़े रहेंगे, जिन्हें आप विड्रॉ नहीं कर सकते। अगर आप paytm fastag को क्लोज करेंगे कभी, तब वो ढाई सौ रुपये भी आपको मिल जाएंगे। और paytm fastag बनाने के लिए ज़रूरी नहीं है कि आपके पास फोर व्हीलर होना चाहिए। अगर आपके पास टू व्हीलर यानी मोटरसाइकिल, स्कूटर भी है तब भी आप paytm fastag बनवा सकते हैं। अपने टू व्हीलर की आर सी की फ़ोटो आपको paytm fastag के लिए पेटीएम में जाके अपलोड करनी होगी, चार्जेस पे करने पड़ेंगे और with in twenty four hours आपको वर्चुअल paytm fastag number मिल जाएगा और within a week Paytm FASTag की हार्ड कॉपी आपके घर पर डिलीवर हो जाएगी। paytm fastag काफ़ी काम की चीज़ है, आपके काफ़ी काम आएगा, तो आप एक paytm fastag बनवा लीजिए। अब ease my deal application को आपको ओपन करना है। ओपन करते ही आपके सामने ease my deal की इस तरह की होम स्क्रीन दिखाई देगी। यहाँ पे आप मिडिल में देखिए रिचार्जेस एंड बिल्स में fastag recharge का ऑप्शन है, आपको fastag recharge पे क्लिक करना है। फिर आपको सर्विस प्रोवाइडर में paytm fastag search करके सेलेक्ट करना है। यहाँ पे देखिए पेटीएम पेमेंट्स बैंक आ गया। फिर आपको अपने fastag number को यहाँ पे एंटर करना है। अब आपको अमाउंट यहाँ पे एंटर करना है। अब यहाँ पे आपको बता दूं दोस्तों, एक paytm fastag की पर मंथ की लिमिट होती है टेन थाउजेंड रुपीज़, यानी एक paytm fastag को रिचार्ज करके आप टेन थाउजेंड रुपीज़ तक amazon pay बैलेंस अपने पेटीएम वॉलेट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। वहाँ से वो आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो अगर आपने नया paytm fastag लिया है तो आप अमाउंट में एक बार में टेन थाउजेंड रुपीज़ एंटर करके भी amazon pay बैलेंस को बैंक अकाउंट में ले सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे टू थाउजेंड रुपीज़ ट्रांसफ़र करूँगा। आपको भी रेकमेंड करूँगा आप टू थाउजेंड करके ट्रांसफ़र कीजिए, क्योंकि चार्जेस तो आपको एक ही लगने हैं, चाहे आप दो हज़ार ट्रांसफ़र कीजिए या दस हज़ार ट्रांसफ़र कीजिए। तो एंटर अमाउंट में मैंने टू थाउजेंड एंटर किया, प्रोसीड टू पे बिल पे क्लिक किया। अब यहाँ पे देखिए दो हज़ार पंद्रह रुपये अमाउंट पेबल पे दिखा रहा है, पंद्रह रुपये का एक्स्ट्रा चार्ज दिखा रहा है, लेकिन चार्जेस आपको और थोड़े ज़्यादा लगेंगे। पे टू थाउजेंड फिफ्टीन पे मैं क्लिक करता हूँ। यहाँ पे देखिए कई सारे ऑप्शंस दिखा रहे हैं। आपको वॉलेट पे क्लिक करना है, आपके सामने Amazon Pay वॉलेट का ऑप्शन आ जाएगा। Amazon Pay को सेलेक्ट कीजिए। पे टू थाउजेंड फिफ्टीन पे मैं क्लिक करता हूँ। अब देखिए मैं Amazon Pay रिडायरेक्ट हो गया। यहाँ पे मुझे मेरे अमेजोन अकाउंट पे लॉगिन करना है। तो आपके जिस भी Amazon Pay अकाउंट में पैसा है उस अकाउंट में नंबर या ईमेल देके लॉगिन कर लीजिए। अब देखिए लॉगिन करते यहाँ पे अमाउंट टोटल दिखा रहा है two thousand fifty four rupees, यानी फिफ्टी फोर रुपीज़ का मुझे दो हज़ार Amazon Pay बैलेंस ट्रांसफ़र करने पे चार्ज देना पड़ेगा, जो कि बैठता है दोस्तों टू पॉइंट फाइव परसेंट का चार्ज, जो कि रीजनेबल चार्ज है। टू पॉइंट फाइव परसेंट का चार्ज देके आप आराम से दस हज़ार रुपये तक Amazon Pay बैलेंस को एक fastag से रिचार्ज करके निकाल सकते हैं। तो मेरे Amazon Pay बैलेंस में दस हज़ार पाँच सौ छप्पन रुपये है। तो मैं पे नाउ पे क्लिक करता हूँ और ये देखिए मेरा पेमेंट easemydeal पे सक्सेसफुल हो चुका है और विद इन अ मिनट ये ट्रांसफ़र सक्सेसफुल हो गया है। Bill payment is successful. यहाँ देखिए मैं आपको अपने पेटीएम वॉलेट में दिखा देता हूँ, दो हज़ार रुपये सक्सेसफुली मेरे पेटीएम वॉलेट में ऐड हो चुके हैं। अब ये दो हज़ार रुपये मैं ट्रांसफ़र टू बैंक पे क्लिक करके इंस्टेंटली पेटीएम में जो मेरा बैंक अकाउंट लिंक है उस पर ट्रांसफ़र कर लेता हूँ। देखिए पैसे इंस्टेंटली मेरे बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो गए। तो दोस्तों इस तरह से paytm fastag को easemydeal के थ्रू रिचार्ज करके आप एक महीने में दस हज़ार रुपये तक का अपना Amazon Pay balance two point five percent के चार्ज पे बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यानी दस हज़ार टोटल अगर आप ट्रांसफ़र करते हैं तो ढाई सौ रुपये का आपको यहाँ पे टोटल चार्ज लगेगा। अब दोस्तों अगर आपके पास और भी ज़्यादा Amazon Pay बैलेंस है और आपके फास्टैग की लिमिट एग्जॉस्ट हो चुकी है तो यहाँ पे easemydeal पे एक दूसरा तरीका भी है जिसके थ्रू आप इंस्टेंटली बैंक अकाउंट में Amazon Pay बैलेंस ट्रांसफ़र कर सकते हैं। लेकिन वहाँ पे आपको चार पॉइंट पाँच परसेंट का चार्ज देना पड़ेगा, दो परसेंट का एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ेगा। लेकिन वहाँ पे आपको paytm fastag की जरूरत नहीं है। आप डायरेक्टली अपने बैंक के यू पी आई I D में ये पैसे easemydeal के थ्रू सेंड कर सकते हैं और आपका Amazon Pay बैलेंस इंस्टेंटली आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। इसके लिए आपको easemydeal की होम स्क्रीन पे ट्रांसफर टू बैंक U P I का ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पे क्लिक करके आप अपने बैंक की U P I I D enter करके जितना भी अमाउंट आपको ट्रांसफर करना है वो अमाउंट एंटर करके इंस्टेंटली ट्रांसफर कर सकते हैं। पर जैसा मैंने बताया यहाँ पे आपको साढ़े चार परसेंट का चार्ज लगेगा। दस हज़ार अगर आप ट्रांसफर करेंगे तो यहाँ पे आपको साढ़े चार सौ रुपये का चार्ज लग जाएगा। ये अगर आपको इमरजेंसी करना है या आप इस चार्ज को देने के लिए रेडी है तब आप इस ट्रिक का यूज कर सकते हैं। यहाँ से तो आप अच्छा खासा अमाउंट एक बार में ट्रांसफर कर सकते हैं, बीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार। पिछले महीने मैंने खुद पचास हज़ार से ऊपर का अपना Amazon Pay balance transfer to U P I bank के थ्रू अपने बैंक अकाउंट में लिया है। अब दोस्तों इस साढ़े चार सौ रुपये के चार्ज को कम करने का मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ। अगर आपके पास S B I cashback card है तो आप S B I YONO gifter के थ्रू अमेजोन का गिफ्ट कार्ड परचेज कर लीजिए। वहाँ पे आपको टू परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, पाँच परसेंट का कैशबैक आपको S B I cashback card पे मिल जाएगा। यानी दस हज़ार के गिफ्ट कार्ड पे आपको सात सौ रुपये बच गए। अब अगर आप इस ट्रिक से साढ़े चार सौ रुपये का चार्ज भी देते हैं easemydeal को और ये दस हज़ार रुपये ट्रांसफ़र करते हैं बैंक अकाउंट में, तब भी आपको चार्जेस काटने के बाद ढाई सौ रुपये का नेट प्रॉफिट हो गया। अब आपने जो क्रेडिट कार्ड यूज़ करके अमेजोन गिफ्ट कार्ड खरीदा है उसका भी तो आपको पेमेंट करना है। वो पेमेंट आप चेक ऐप के थ्रू कर दीजिए। दस हज़ार का आप पेमेंट करेंगे चेक ऐप के थ्रू अपने एस बी I card का या किसी भी कार्ड का, तो वहाँ पे आपको हंड्रेड चेक कॉइन्स मिलेंगे। हंड्रेड चेक कॉइन्स को रिडीम करके आप हंड्रेड रुपीज़ का बिग बास्केट ब्लिंकिट का गिफ्ट कार्ड ले सकते हैं। यानी फ्लैट आपको वन परसेंट का कैशबैक बिल पेमेंट करने पे मिल गया। तो यानी कि साढ़े चार सौ रुपये का आप चार्ज easemydeal को देंगे भी, उसके बाद भी आपको टोटल साढ़े तीन सौ रुपये का नेट कैशबैक बच जाएगा। तो ये एक अच्छी डील हो सकती है अगर आपके पास एस बी I का कैशबैक कार्ड है स्पेशली तब। अदरवाइज आप इन दोनों ट्रिक को यूज करके Amazon Pay बैलेंस को बैंक अकाउंट में ले सकते हैं। आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे दोनों ही मेथड को। जाइए और इसका फायदा उठाइए। आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को एक लाइक करना ना भूलें।